सदर विधान सभा से चौथे राउंड के बाद भाजपा प्रत्याशी टॉक्टर संगीता बलवन 14,021 मतों के साथ पहले नंबर पर चल रहे हैं 10,161 मतों के साथ समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी दूसरे नंबर पर हैं वहीं बस्पा के प्रत्याशी 6,203 मतों के साथ तीसरे स्थान पर हैं। जंगीपुर विधान सभा से साथवे राउंड के बाद समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी विरेंद्र कुमार यादव 22,607 मतों के साथ पहले नंबर पर चल रहे हैं। दूसरे स्थान पर भाशपा प्रत्याशी 14,776 मतों के साथ वहीं तीसरे स्थान पर बस्पा प्रत्याशी 10,510 मतों के साथ आगे चल रहे हैं। जमानिया विधान सभा के से साथवे राउंड की गिंती के बाद समाजवादी पार्टी से उम प्रकाश सिंग 25,467 मत पाकर सबसे आगे चल रहे हैं। वहीं भाशपा को 13,677 और सपा को 9,95 मत मिले हैं। मुहमेदाबार विधान सभा में 9,9 राउंड की गिंती के बाद सपा प्रत्याशी मनु अंसारी भारी मतों से आगे चल रहे हैं। मनु अंसारी 30,437 मतों के साथ पहले स्थान पर हैं। वहीं भाशपा की अलकाराय को 20,972 मत मिले हैं और वे दूसरे स्थान पर हैं। जबकि भाशपा को 10,326 मत मिले हैं। जखनिया विधान सभा में 8 राउंड की गिंती के बाद सुभा सपा प्रत्याशी 26,424 मतों के साथ पहले स्थान पर चल रहे हैं। वहीं भाशपा की प्रत्याशी 17,508 मतों के साथ दूसरे स्थान पर हैं। तीसरी स्थान पर बस्पा की प्रत्याशी 11,877 मतों के साथ चल रहे हैं। चहुरबाद विधान सभा में 8 राउंड की गिंती के बाद सुभा सपा अध्यक्ष उम्प्रकाश राजबर 28,397 मतों के साथ सबसे आगे चल रहे हैं। वहीं भाशपा के काली चरण 17,948 मतों के साथ दूसरे स्थान पर हैं। वस्पा से शादाव फातिमा 13,851 मतों के साथ तीसरे स्थान पर हैं। सैथ पुर्विधान सभा में 5 राउंड की गिंती के बाद समाजवादी पार्टी के अंकित भारती 15,657 मतों के साथ पहले स्थान पर हैं। वहीं भाशपा से सुभाशपासी 11,242 मतों के साथ दूसरे स्थान पर चल रहे हैं। वस्पा से बिनोत कुमार 6,863 मतों के साथ तीसरे स्थान पर हैं। ऐसे ही चुनावी अपडेट पाने के लिए जुड़े हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन जरूर दबाएं।